हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का My Exam YouTube channel पर। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं हरियाणा SSC सेट एग्ज़ाम के बारे में। जो आपकी एग्ज़ाम डेट है ये क्या तय की गई है और कब आपका एग्ज़ाम होगा, क्या वाकई में अब सितंबर में आपका एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा, तो सभी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रुप सी डी पदों के लिए 11.5 लाख युवा CET परीक्षा तिथि का कर रही है इंतज़ार। अभी तक CET परीक्षा जो है आपकी घोषित नहीं हुई है तारीख अभी तक, ठीक है, मगर आगामी सितंबर में CET होना तय। तारीख अभी घोषित नहीं हुई है, लेकिन फिर भी बता रहे हैं कि CET जो है आपका सितंबर में होना तय है। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं जो हमारे सचिव हैं प्रधान मुख्यमंत्री साहब के, उन्होंने क्या बताया है CET exam को लेकर। उन्होंने क्यों बताया है? क्योंकि जो अब है हरियाणा एसएससी और nta के बीच में कोई बातचीत नहीं हो रही है, तो उन्होंने बोला है कि nta अब सीधी प्रदेश सरकार से बात करे और वही जो है CET आयोजित करवाएगी या परीक्षा तिथि बताएगी। तो देखिए यहाँ पर जो मुख्यमंत्री साहब के जो प्रधान सचिव हैं उन्होंने क्या बताया है CET exam date के बारे में। अगले सप्ताह तारीख घोषित हो जाएगी वी उमाशंकर, ठीक है, यानी कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल के प्रधान सचिव वी उमाशंकर शुरू से ही CET का आयोजन नेशनल टेस्टिंग एजेंसी से करवाने के हक में है। उन्होंने ही nta से संपर्क साधा हुआ है, ठीक है। हरियाणा एसएससी ने तो जो अपना संपर्क है वो तोड़ दिया है, लेकिन इनका संपर्क अभी बना हुआ है क्योंकि यही चाहते हैं कि परीक्षा कौन ले, nta ले। हालांकि बीच में तो एक बार लगने लगा था कि आयोग ही CET का जो है आपका पेपर लेगी, मगर वी उमाशंकर ने nta से संपर्क जारी रखा और उन्हें ही आयोजन करवाने के लिए कहा। मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव वी उमाशंकर से दैनिक सवेरा ने बुधवार को पूछा कि CET की तारीख कब तक घोषित होगी, तो उन्होंने जवाब दिया कि अगले सप्ताह तारीख की घोषणा जो है कर दी जाएगी। उन्होंने कहा कि CET का आयोजन हर हालत में आगामी सितंबर में होगा। तो उन्होंने बोला कि हर हाल में, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे हमारी मीटिंग हो या ना हो nta से, लेकिन हम हर हाल में यहाँ पर पेपर ले लेंगे, चाहे nta जवाब दे या ना दे कि वो एग्ज़ाम कब लेंगे, अभी तक डेटा गया है या नहीं गया है, लेकिन हम हर हाल में जो है अपना पेपर ले लेंगे। यहाँ पर 22 तारीख को उनकी मीटिंग होनी थी, उसका कोई जवाब नहीं। 27 तारीख को उनकी मीटिंग होनी थी, उनका कोई जवाब नहीं, लेकिन फिर भी वो हर हाल में पेपर ले लेंगे ऐसा उन्होंने बताया है। तो आशा करते हैं कि वो हर हाल में यहाँ पर पेपर ले ले, चाहे कुछ भी हो। दैनिक सवेरा के पूछने पर उन्होंने कहा कि nta के महानिदेशक को बुला रखा है, उनके आते ही तारीख की घोषणा कर दी जाएगी। गौरतलब है कि CET के लिए वन टाइम रजिस्ट्रेशन का गत 10 जुलाई को हो चुका है और 15 जुलाई तक फीस जमा हो चुकी है और जो युवा हैं वो रजिस्ट्रेशन करवाया है 11.5 लाख ने। और CET के अभाव में ग्रुप सी डी की भर्तियां रुकी हुई हैं जब तक CET नहीं होगा।
तो यहाँ पर जो आपको अपडेट देनी थी कि उन्होंने बताया कि हर हाल में जो CET का पेपर वो सितंबर माह में ले लेंगे। और सबसे दिलचस्प बात ये देखिए, आप यहाँ पर लास्ट लाइन है आप यहाँ पे देखेंगे कि दैनिक सवेरा के साथ बात करते हुए कहा कि nta के मुखिया तो आयोग की कॉल भी अटेंड नहीं करते हैं। ठीक है, जो nta के जो मुखिया हैं उन्होंने आयोग की जो है कॉल ही अटेंड करनी यहाँ पर बंद कर दी है। ठीक है, तो यहाँ पर देखते हैं कि अब आपका जो एग्ज़ाम है CET का वो सितंबर माह में होगा कि नहीं होगा। पहले जून में आ, आपकी एग्ज़ाम डेट आई थी, फिर जुलाई, फिर आपकी अगस्त में सुनने को मिली थी। सीएम साहब ने भी घोषणा की थी कि हम अगस्त के लास्ट में पेपर ले लेंगे या फिर सितंबर के पहले हफ्ते में ले लेंगे। अब वो सितंबर में पहुंच गए हैं। अब सितंबर में भी देखते हैं कि पेपर कब लेंगे। और आप भी अपने सुझाव ज़रूर दीजिएगा कि आपको क्या लगता है कि CET का आपका एग्ज़ाम सितंबर माह में होगा कि नहीं होगा, या फिर ये ऐसे ही पागल बनाते रहेंगे बच्चों का एग्ज़ाम डेट, ये ऐसे ही आगे टालते रहेंगे किस बहाने पर कि nta से हमारी अभी तक कोई मीटिंग नहीं हुई है। अगर ये चाहें तो एक हफ्ते के अंदर सब कुछ हो सकता है, मीटिंग भी हो सकती है, एग्ज़ाम डेट भी आ सकती है, सब कुछ हो सकता है, लेकिन इनका इंटेंशन, इनकी नीयत नहीं है CET exam करवाने की, तो इसीलिए बार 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 ये टाल रहे हैं, ये बार बार कहकर कि हमारी कोई मीटिंग नहीं हुई है, कॉल अटेंड नहीं कर रहे हैं, आ नहीं रहे हैं, हम बुला रहे हैं। ठीक है, ये सब बच्चों को बहकाने की बातें हैं। अगर ये चाहें तो सब कुछ एक हफ्ते के अंदर हो सकता है, एग्ज़ाम डेट भी आपकी आ सकती है और पेपर भी हो सकता है। तो अपने सुझाव भी आप ज़रूर दीजिएगा। यही आप लोगों को एक बड़ी अपडेट देनी थी। यदि वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you.